हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कम्युनिकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। कम्युनिकेशन सिस्टम यानी संचार प्रणाली। संचार प्रणाली एक इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है जिसमें केबल्स या वायरलेस के माध्यम से डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। इसके चार आधार आधारभूत तत्व होते हैं। सेंडिंग और रिसीविंग इंस्ट्रूमेंट्स, जिन इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू डाटा को भेजा जाता है या रिसीव किया जाता है। कम्युनिकेशन चैनल, माध्यम जिसके द्वारा डाटा भेजा जाता है। कनेक्शन डिवाइस, कनेक्ट जिसके द्वारा डाटा जो डिवाइसेस यूज़ हो रही हैं डाटा ट्रांसफ़र के लिए उनको कनेक्ट किया जाता है। और डाटा ट्रांसमिशन स्पेसिफिकेशंस। सेंडिंग और रिसीविंग इंस्ट्रूमेंट्स, वह डिवाइसेस या कंप्यूटर्स जिनके द्वारा डाटा को भेजा जाता है या रिसीव किया जाता है वो इसमें आती हैं। नेक्स्ट है कम्युनिकेशन चैनल। कम्युनिकेशन चैनल जिस माध्यम के द्वारा डाटा को एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में भेजा जाता है उसे कम्युनिकेशन चैनल कहते हैं। कनेक्शन डिवाइसेस, यह इंटरफेस डिवाइसेस होती हैं जैसे कि मॉडम, जिनके थ्रू हम डाटा को रिसीव कर रहे हैं। डाटा ट्रांसमिशन स्पेसिफिकेशंस, यह वह रूल्स और प्रोसेसेस होती हैं जो ट्रा-, डाटा ट्रांसमिट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। इस चित्र में कंप्लीट कम्युनिकेशन सिस्टम को दिखाया गया है। इसमें सेंडिंग और रिसीविंग इंस्ट्रूमेंट्स भी दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे कंप्यूटर डाटा को ट्रांसमिट कर रहा है और यह मॉडम के थ्रू होता हुआ टेलीफोन लाइन में जा रहा है और राइट हैंड साइड पे मॉडम इसको रिसीव कर रहा है और रिसीविंग कंप्यूटर पर दे रहा है। इस चित्र में हम तीनों अपने चारों आधारभूत तत्वों को देख पा रहे हैं। Sending, receiving instruments, communication channel, connection devices और डाटा ट्रांसमिशन स्पेसिफिकेशंस। सिग्नल ट्रांसमिशन में कम्युनिकेशन चैनल का बहुत महत्वपूर्ण रोल रहता है। सिग्नल डिजिटल भी हो सकता है और एनालॉग भी हो सकता है।
एनालॉग सिग्नल एक सतत सिग्नल होता है। इसे साइन वेव के द्वारा दर्शाया जाता है। यह ऑडियो और वीडियो दोनों ट्रांसमिशन के लिए उपयुक्त है। और डिजिटल सिग्नल एक डिस्क्रीट सिग्नल होता है। इसे स्क्वायर वेव द्वारा दर्शाया जाता है। इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर उपकरणों में होता है। डाटा ट्रांसमिशन डाटा प्रवाह पर निर्भर करता है। ये तीन विधियों द्वारा हो सकता है। Simple mode, half duplex mode और full duplex mode. Simple mode में डाटा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। हाफ़ डुप्लेक्स मोड में डाटा का प्रवाह दोनों तरफ़ से हो सकता है, पर एक समय में एक ही ओर होता है। और फुल डुप्लेक्स मोड में डाटा दोनों तरफ़ एक साथ संचरित हो सकता है।